Bihar का आज आम बजट पेश होना है। ऐसे में वित्त मंत्री जो है विजय कुमार चौधरी ने पूरी तैयारी कर ली है और इस बार सरकार ने पूरी तरीके से जो है बजट भी जो है तैयार किया है और Bihar के लोगों को कुछ खास मिलने वाला है। खास तौर पर इस बजट में युवाओं को देखा जा रहा है, जिस तरीके से 2024 में लोकसभा का चुनाव है और 2025 में विधानसभा का चुनाव है, ऐसे में नीतीश कुमार ने पूरी तरीके से युवाओं को लुभाने के लिए ये बजट में कुछ खास देने वाले हैं। वहीं आपको बता दें कि इस बजट में युवाओं को और शिक्षक शिक्षा विभाग में और तमाम विभागों में युवाओं को रोजगार भी मिलने वाला है। वहीं आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने जब कहा था कि पहली कलम से 10 लाख रोजगार देंगे सरकार बनने के बाद, सरकार बनते ही, लेकिन सरकार बनते ही जिस तरीके से सरकार की किरकिरी होने लगी और युवा सड़क पर आकर आंदोलन करने लगे, लेकिन इसको लेकर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पूरी तैयारी कर ली है और इस बजट में युवाओं को कुछ खास मिलने वाला है। वहीं आपको बता दें कि उत्पाद के क्षेत्र में भी बढ़ाव बढ़ावा मिलेगा। वहीं आपको बता दें कि किसानों को लेकर भी काफ़ी चिंताएं हैं सरकार की, तो किसानों को लेकर भी इस बजट में कुछ खास मिलने वाला है। वहीं आपको बता दें कि सिंचाई विभाग में यानी सिंचाई के क्षेत्र में भी इस बजट में कुछ खास दे, देने वाले हैं सरकार के तरफ से और ये तोहफा Bihar में आम बजट के तौर पर मिलेगा। वहीं आपको बता दें कि 2024 और 25 के चुनाव के मद्देनजर नीतीश कुमार की निगाहें उन युवाओं पर हैं, क्योंकि उसे लुभाने के लिए कुछ इस बजट में कुछ फायदेमंद बजट मिलने वाला है युवाओं को। खबर हम आपको विस्तार से बताते हैं। बजट के आकार में आप भी 10% से अधिक बढ़ोतरी की तैयारी है। पिछली बार की बात करें तो पिछले दो लाख सैंतीस हजार करोड़ की बजट प्रदान किया गया था। इस बार की यह राशि दो लाख साठ हजार करोड़ से अधिक होगी। नई नियुक्ति के से वेतन पर भी बढ़ने वाले हैं भार। वहीं आपको बता दें कि राशि में प्रदान किया गया। वहीं इस बजट में युवाओं को खास तौर पर मद्देनजर देखते हुए 2024 और लोकसभा का चुनाव है और 2025 में विधानसभा चुनाव के लिए मास्टर स्ट्रोक लगाने की तैयारी की गई है। वहीं मंगलवार को यानी आज का दिन होने वाला है। 2023 और 24 के बजट में सबसे बड़ी घोषणा सरकारी नौकरी में 8 लाख से अधिक नियुक्तियां हो सकती है। वहीं राज्य सरकार ने इसकी पूरी तैयारी कर ली है। वहीं घोषणा को तुरंत अमल में लाने की भी तैयारी विभाग ने कर ली है। लगभग सात लाख तिरासी हजार वैकेंसी डाटाबेस तैयार कर लिया गया है और कुछ और विभागों को तथा बोर्ड, निगम और आयोग से वैकेंसियां की रिपोर्ट आनी बाकी है। Bihar सरकार के आगामी बजट का मुख्य फोकस मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सात निश्चय टू में पूरा करना होगा। यानी कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सात निश्चय टू को लेकर जल नल जल योजना हो या किसान की योजना हो, तमाम योजना जो कह सकते हैं कि जो सड़कें बनवाना या तमाम चीज़ों को लेकर जो तैयारियां हैं वो मुख्यमंत्री ने की है। उसको लेकर राशि की भी बढ़ोतरी की जाएगी। तो इस बजट में आज जो पेश होगा ये खास तौर पर Bihar के युवाओं के लिए इस बजट में फोकस किया गया है, क्योंकि 2024 और 25 में लोकसभा का चुनाव है, 24 में और 25 में विधानसभा का चुनाव है। तो ऐसे में नीतीश कुमार मास्टर स्ट्रोक खेलेंगे और आपको बता दें कि इसको लेकर मास्टर स्ट्रोक की तैयारी पूरी तरीके से नीतीश कुमार कर ली कर लिया है। और वैसे में आपको बता दें कि वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी आज आम बजट Bihar के लिए पेश करेंगे। बस कुछ ही घंटों के बाद जो है आम बजट पेश होगा और तमाम युवाओं की निगाहें इस आम बजट पर है। अपने सहयोगी कैमरामैन विकास के साथ बने रहे HD News के लिए और देखते रहें।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।